बहुत बहुत धन्यवाद सभापती जी आज आपने मुझे माननी है राश्ट्रपती जी के 31 जन्वरी 2022 को संसद के दोनों सद्रों में जो उनका अभिवासन हुआ उस पर बोलने के लिए आपने मुझे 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 दिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद है लेकिन इसके साथ ही मैं दो तीन दिन से जिस तरह से राश्ट्रपती अभिवासन पर वारता सुन रही हूँ और पक्स और विपक्स जिस तरह से वारता दे रहे हैं लेकिन माननी राश्ट्रपती जी का भासन एक ऐसा विहंगम द्रश्टी कौन से को लेकर है और उस विहंगम द्रश्टी कौन को यदि समझा जा सकेगा तो मुझे लगता है कि हम ये समझ पाएंगे कि भारत संसार को प्रेड़ना देने वाला और एक मुसीवतों में बी और अब मुसीवतों के अंबारों में भी इस देश की अर्थ विवस्ता को इस देश की मानवता को इस देश के जन मानस को प्रकरती को बचाने में बहुत बड़ा योगदान देगा माननिय राष्ट्रपती जी के अविवासन में जितने भी विंदू लिये सब पर में अपना विचार नहीं रख सकती क्योंकि समय कम है लेकिन इतना जरूर कहूंगी कि आज जिनके भी अविवासन सुन रही हूं जिनकी प्रतिक्रियां सुन रही हूं मुझे लगता है कि समुद्र के किनारे पड़ी हुई सीपियों को समुद्र के किनारे पड़ी हुई सीपियों को उठाने से संतुष्टी पाने वाले लोगों ने समुद्र के गर्ब में छुपे हुए मोतिक कोस को कभी देखा ही नहीं वर्तमान अभीवासन में समुद्र में छिपे हुए मौतिक कोश को निकालने के लिए भारत की सरकार और इसका सक्षम नेत्रत्व जिस तरह से डुबगिया लगाकर इस देश के सम्मान को खोज रहा है इस देश की प्रगती को खोज रहा है मुझे लगता है कि अभीवासन के प्रष्टों में या उनके संधर्बों में जहाकने की कोशिश नहीं की अभी कुछ समय पहले एक वारता आई थी और उस वारता में अंत में माननिय सदेश्या ये बोल कर गई कि जब नास मनुझ पर छाता है पहले विवेक मर जाता है मुझे समझ नहीं आया कि उन्होंने कि संधर्ब में ये बात कही लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगी कि उनको भी और दो दिन से चल रहे वाद समवाद को भी कि कुछ तो दूर देखता उड़कर कुछ तो दूर देखता उड़कर है कितना विस्तरित आकास रे कपोत कुछ ही दानों पर करता क्यों जीवन का नास आज हमारे यसस्वी प्रधान मंत्री राष्ट्र पदीजी के नेत्रतु में जो अविवासन हुआ उस संपूर अविवासन में राष्ट्र की प्रगती राष्ट्र की विचारधारा राष्ट्र की दिसा और राष्ट्र की नियत छुपी हुई है और इस नियत को समझने के लिए कान और नाक और आख सब द्रुस्त करने पड़ेंगे और केवल आलोचना करना आलोचना करने से कुछ नहीं होता बलकि समालोचना करने की आदत होनी जाहिए समालोचना से ये पता चलेगा कि हमारे वरिष्ट सांसर मुझे बहुत दुख हुआ जब उन्होंने ये कहा कि मैं हमारे राष्ट्र के एक ऐसे सपूत के बारे में जो टिपणी की कि मैं उनके होलोग्राम को देखने गया वो दिखा नहीं मैं अत्य दुख के साथ ये कहना चाहती हूँ कि उन्होंने ये नहीं देखा कि ये टेकनोलोजी के हिसाब से जब तेज हवाएं चलती हैं तो उन तेज हवाओं के चलते हुए ये होलोग्राम सुरक्षित नहीं रह पाता ऐसी इस्तिती में उसको सुरक्षित नहीं रह सका इसलिए उसको उनको दिखाई नहीं दिया उनको लगा नहीं लेकिन जैसे जैसे समय अनकूल होगा वातावरान अनकूल होगा प्रकरती अनकूल होगी निस संदे वो पुने स्थापित होगा और इसके लिए ज़्यादा च प्रश्टर पती जी के भासन की तरफ खाना चाहती हूं, संसार में आज कोरोना महारी में, जिस तरह से हमारे देश ने इस कोरोना महारी में आज 150 करोड हमारे भाई बहन जो वैक्सिन प्राप्त कर चुके हैं, और मैं सोचती हूँ कि मैं खुद भी इस सदन में बहुत पुरा लोचना है ही नहीं, जबकि समालोचना की आवश्यक्ता इसलिए होती है, कि सरकार किसी भी तरह से, किसी भी पॉइंट पर, किसी भी मुद्दे पर, यदि थोड़ा पीछे भी रह जाए, तो उसको दिसा दें, माननिय राष्ट्रपती जी का अभिवासन सरकार की एक आईना होता है, सरकार द्वारा किये हुए कारियों को माननिय राष्ट्रपती और करनिय कारियों को राष्ट्रपती जी अपने सम्भासन में सम्मिलित करते हैं, और उसके बाद ही हम बिंदू बार इस पर चर्चा में आते हैं, कई मुद्दे हैं, कोरोना मारी में हमारे डॉक्टर पुलिस ने, हमारे सुरक्षा कर्मियों ने, हमारी पुलिस ने, हमारे बहुत सारे ऐसे भाई बहन जो इस दुनिया से ही चले गए, जिन्नों ने सेवाएं दी, जो सेवा दे रहे हैं, उनके प्रती संवेदना, प्रकट करना, राश्रपती जी के भासन में बहुत अच्छे से हुआ है, और हमारे भारतिय जन्ता पार्टी ने सेवा ही संकल्प समझ कर, संगठन को सेवा ही समझ कर आगे बढ़ने की जो प्रयास किया, उससे आज पूरे देश के अंदर भारतिय जन्ता पार्टी के कारिकरता, जगए जगए पर सेवा के लिए खड़े हुए हैं, मेरे स सारसोई, आज भी हमने बंद नहीं की, क्योंकि इसके माध्यम से जन जन से कणे एकत्रित करके, हमने इस विवस्था को किया, और सब ने योगदान दिया, मानिये राश्टरपती जी के अभी वासट में यदि इसकी तारीफ होती है, तो इसकी आलोचना नहीं होनी चाहिए, लेकिन जिन राजों में मैं जिस राजी से आती हूँ, वो है राजस्थान, आज भी राजस्थान के राज में महिलाओं पर, बेटियों पर, अभी अलवर का कांड भूले ही नहीं थे, कि कल एक कांड और हो गया, अलवर के कांड को जिस तरह से लिपापोती की, और मैं सोच कि जगन्य अपराध होने के बाद भी उसको चुपा लिया जाता है तो महिलाओं के पृति राष्ट्रपती जी के भासन में और हमारी सरकार की नियत में जिस तरह से इसपश्ट है कि महिलाओं की उन्नती, बेटियों की शुरक्षा, बेटियों की शिक्षा, इनके पृति जित जूटे वक्तब को देखते हुए कई बार शरम भी आने लगी ऐसे जूटे वक्तब की देश को दो भागों में बांट दिया कि गरीब और अमीर दो इंडिया ये कैसे मान ले हम की गरीब और अमीर दो इंडिया उनके राज के दोरान में पली और बड़ी हुई हूँ लेकिन अनुसूची जन जाती की मैं मैं जानती हूँ कि केवल हमारा वोट पाया उन्होंने एस्टी और एस्टी का केवल वोट प्राप्त करने के लिए ही काम किया यदि काम हुआ हमारे लिए तो ये 6-7 बरसों के अंदर काम हुआ है मानिये सभापती जी मैं आपका ध्यानी सोर इसलिए करना चाहती हूँ कि केवल वोटमेंग की राजनीती ही सबसे अच्छी राजनीती है नहीं राश्ट्रहित की राजनीती आज हमारा यसस्वी प्रधान मंतरी और हमारे राश्ट्रपती जी के अभीवासन में जो बाते आई है सुद्ध नियत सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास प्रयास को और जोड़ा है तो प्रयास इसलिए जोड़ा कि आप सब लोग हमारे साथ सरकार की नीतियों के साथ अपने अपने प्रांतों में, अपने अपने एक्षेत्रों में मिल जूल कर रेदी काम करें, तो निस संदे ये देश पुने सोने की चिडिया बनने में देर नहीं लगेगी, लेकिन इनको स योजना राष्ट्रिक देता है, हमारा देश देता है, वित्मंत्राले देता है, हमारी सरकार देती है, लेकिन प्रतेक राज्य के अंदर समान रूप से विकास के लिए आगे बड़े हैं, आज पक्के घर की बात करें, जहां तीन करोड पक्के घर मिल गए, तो भी संतुष वो जमाना था, जब 35,000 रुपे इंद्रा आवास योजना के नाम से दिये जाते थे, उनमें से भी लूट होती थी कि वो विचारे लाभारती के पास 5,000 भी नहीं पहुशते थे, आज पक्का घर हो, सोचाले हो, जंदन खाता हो, गैस का कनेक्शन हो, या किरसी किसान कल्या किसान की बात सोची थी, इस साथ बरस के राज में कभी सीधा पैसा किसान को, मजदूर को, महिला को, बेटियों को, किसी को नहीं मिला, लेकिन आज सब के अकाउंट है, जिस समय हमारे देश के यससवी प्रधान मंतरी ने कारिभार ग्रेंड किया, उस समय 3,35,000 खाते थे ब जिनमें सब महिलाओं के खाते हैं, सब महिलाओं के खाते हैं, और खाता खुलने का अभिप्राए एक ही है, कि बीच के बिचोली है, जो इनके खुद के प्रधान मंतरी कहा करते थे, कि एक रुपया बेजते हैं, तो नीचे जाकर 20 रुपे पहुंचते हैं, वो बीच के 80 र में जाता है महरी राजस्तान में 66 लाग किसानों को बारवी किस्त दो दो हजार की एक जन्वरी को उनके खाते में पहुँच गई मैं जब उनसे पूछती थी तो मैं एक ही बात कहती थी कि ये कभी आज तक खातों में पैसा आया क्या किसान बोलते हैं और आज किसान के आधार पे राजनीती करने वालों को मैं एक निवेदन करना चाहती हूँ माननी आपसे सभापती जी कि मैं खुद किसान हूँ और जो प्राकरतिक क्रसी की तरफ हमारे अभिवासन में, हमारे राष्टरपती जिने, हमारे प्रधानमंत्री जिने जो बास सोच रखी है, मैं खुद और्गनिक खेती करने वाली हूँ और आज, 14 साल पहले जब मैंने शुरू किया, आज मेरी खेती 20 गुणा पैसा देती है, और मैं आज पास के सभी किसानों को, लगबग 40 गाओं के किसानों को, मेरे संस्दिय क्षेत्र के किसानों को, उस हाइटेक एगरीकल्चर, और्गनिक एगरीकल्चर, और उध्यानकी से जोड़ते हुए, होटिकल से जोड़ते हुए, क्योंकि मैं हमारे यहां पानी की बहुत बड़ी कमी है, और उस पानी की कमी के कारण कम पानी से लागत की फसलें क्या हो सकती हैं, इसकी मैं खुद ट्रेनिंग देती हूँ, और खुद समझाती हूँ, और आज सवाई का अमरूद, आप यह देखिए कि अजादपूर मंडी में इस नाम से बिखता है, तो क्या हमारे देश के क्रसी मंत्राले ने जिस तरह से योजनाय बनाई, उन्यों, मानिये मुझे मैं बहुत देर से इंजार करी हूँ, आप मुझे टाइम देंगे, क्योंकि मैं एक महिला ह हूँ, और एक बहुत ये जन्ता पार्टी की खारिकरता हूँ, मैं फिर आपको एक बात कहूँगी, कि आपको, मैंने पुने भी ये बात कही, कि जब हम ये सोच ले, और हमारी विचारधरा ये हो जाए, कि किसान के उपर, अब आप ये देखिए, कि 433 करोड किसानों के खातों में, MSP का लाब होगा, MSP का, और MSP पे जिद कर रहे हैं, चार गुना जादा MSP पर खरीद हमारे इस वर्स में हुई है, और मेरे यहां की बात नहीं करती, मैं एक ही जगे नहीं रहती, मैं राजस्तान के कौने-कौने में जाती हूँ, लेकिन राजस्तान की सरकार, भारत की सरकार की नीतियों के केवल जूटे बिरोध करने के अलावा कुछ नहीं करती, इसी तरह से जिन क्षेत्रों में हम दूर हैं, और वहां के नेतरतु में एक बहुत बड़ा बोनापन है, छोटापन है, दिल छोटा होगा तो वो सुईका नहीं करेगा किसी भी अच्छे काम को, लेकिन अच्छे कामों की बुनियाद साथ बरस पहले डली, और आज वो बुनियाद एक इमारत के रूप में दिखाई देती है, जो माननी राज्ट पती जी के अभी भासन में इस पर्ष्ट जलती है, मैं फिर एक बात कहना चाहती आपके माध्यम से, कि जिस तरह से पंदर में वित्तियोग का पैसा, मेरे से पूर्वे सांसद भाई ने भी ये बात कही, पंदर में वित्तायोग का पैसा, 11 म liberals तक राजेस्टान की सरकार अपने खाते में डाल कर रखे रखी, और हमारे सरपंचों के पास एक कौड़ी भी नहीं दी जब पार्लियमेंट में ही जीरो आवर्स में मैंने ये मुद्दा उठाया था उसके बाद 11 महीने बाद ये पैसा उनको मिला राजस्तान की सरकार पूरे देश की सरकारों को भारत की सरकार क्या दे रही है यदि मैं आकड़े लेकर बैठी हुई हूँ लेकि समय आप महिलाएं करती हैं और वो महिलाएं इतनी सक्षम हैं कि भारत सरकार की नीतियों को लाब उठाकर ये संदेव आगे भी है बहुत बहुत धन्यवाद